Good morning all dear friends, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. इस वीडियो में लेके आए हैं कि मैट्रिक परीक्षा में जो क्वेश्चन पूछा जा रहा बराबर उसी पर आज हम क्लास शुरू कर रहे हैं और वीडियो के अंत तक अब बने रहें, ये काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि समतल दर्पण में बनने वाला प्रतिबिंब की विशेषताएं लिखिए। तो लिखेंगे कि समतल दर्पण के सामने जितनी दूरी पर कोई वस्तु हो उसका बिंब उतना ही पीछे बनता है। समतल दर्पण में किसी वस्तु के पूरे बिंब को देखने के लिए दर्पण का आकार में उससे आधा होना अति आवश्यक है, यही आप लिखेंगे। साइंस में कहा था कि जो भी उससे पूछा जाए वही क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि अवतल दर्पणों का क्या उपयोग है, लिखिए। तो अवतल दर्पण के निम्न उपयोग होते हैं। बड़े आकार के अवतल दर्पणों का प्रयोग ऊर्जा के लिए किया जाता है। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, इनका प्रयोग वाहनों की हेडलाइट, लैंपों, सर्च लाइट, टॉर्च आदि बनाने में किया जाता है। तीसरा पॉइंट लिख सकते हैं, सेविंग दर्पणों को बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। और चौथा लिख सकते हैं कि दंत चिकित्सा तथा विशेषज्ञ पर रोगी की परीक्षण के लिए अवतल दर्पण का उपयोग करता है। इस वीडियो में वही क्वेश्चन लेके आए हुए हैं जो कि एग्जाम में अधिकतर पूछा जा रहा है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न प्लस आवर्धन एक है, इसका क्या अर्थ है, बता समझाएं। आंसर क्या लिखेंगे, एक समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन प्लस वन होने का अर्थ है ये कि समतल दर्पण के द्वारा जिस वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है उस वस्तु का साइज दर्पण द्वारा बनाए गए प्रतिबिंब के साइज के बराबर है। धनात्मक चिन्ह यह दर्शाता है कि प्रतिबिंब सीधा तथा आभासी बनता है। प्यारे विद्यार्थियों, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि उत्तल लेंस के दो उपयोग को बताएं। तो क्या लिखेंगे कि उत्तल लेंस का दो उपयोग इस प्रकार है, ऐसे ही लिखना है एग्जाम में। नेत्र से दूर दृष्टि दोष को सुधारने में किया जाता है और छपाई के छोटे छोटे अक्षरों को पढ़ने में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि दिए गए उत्तल लेंस, अवतल लेंस एवं कांच की एक वृत्ताकार पट्टिका के सतहों को छुए बिना उनकी पहचान कैसे करेंगे। ये क्वेश्चन एग्जाम बार बार पूछा जा रहा है। तो लिखेंगे उत्तल लेंस, अवतल लेंस कांच की पट्टिका को मुद्रित अक्षरों के ऊपर रखकर उठाने से यदि अक्षरों का आकार बढ़ता हुआ दिखाई दे तो वह उत्तल लेंस होगा और यदि अक्षरों का आकार छोटा दिखाई दे तो वह अवतल लेंस होगा और यदि अक्षरों का आकार समान रहे तो वह कांच की वृत्ताकार पट्टी नजर आएंगे। यही इसमें कहा गया है। इस तरह से आपको एग्जाम में प्यारे विद्यार्थियों आपको लिखना चाहिए ताकि आपको अच्छा अंक मिल सके। और ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं कि हमें वाहनों में उत्तल दर्पण को पश्च दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं, तो लिखेंगे उत्तल दर्पण को पश्च दर्पण के रूप में इसलिए वरीयता देते हैं क्योंकि वे सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं, इनका दृष्टि क्षेत्र भी बहुत अधिक है।
क्योंकि ये बाहर की ओर अधिक वक्रित रहता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में कंफर्म है, आएगा ही आएगा, तो इसे अच्छी तरह से याद कर लें। उत्तल लेंस के द्वारा आपतित समांतर किरणें अपवर्तन के फलस्वरूप एक बिंदु पर मिलती है, यानी उत्तल लेंस प्रकाश के समांतर किरणों को अभिसरित करता है, अतः उत्तल लेंस को इसी गुण के कारण अपसारी लेंस कहा जाता है। इसे अच्छी तरह से याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन को आप देख रहे हैं कि उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण में अंतर लिखें, तो इस तरह से आप अवतल दर्पण लिखेंगे, इधर आप उत्तल दर्पण लिखेंगे और इधर जो नज़र दिखाई दे रहा है इस तरह से आप पॉइंट को लिखते हुए आगे चलेंगे। ये जो आपके पास तीन पॉइंट दिखाई दे रहा है, इसी तीन पॉइंट को मात्र लिख देंगे तो आपका नंबर जितना है उतना नंबर आपको प्राप्त अवश्य हो जाएगा। अगर आपसे ये पूछा जाए कि उत्तल लेंस और अवतल लेंस में अंतर स्पष्ट करें, तो उत्तल लेंस एक तरफ लिखिए, एक तरफ अवतल लेंस लिखिए और एक दो तीन पॉइंट लिख दीजिए दोनों तरफ से, तो आपका आंसर हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। अधिक कुछ वर्णन करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप चाहें तो ये भी पॉइंट को लिख सकते हैं, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, चार पाँच छः नंबर, ये इतना भी आप बढ़ाकर आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ क्वेश्चन ये भी पूछता है कि वास्तविक तथा आभासी प्रतिबिंब में क्या अंतर है। तो इस तरह एक तरफ लिखिए वास्तविक प्रतिबिंब, एक तरफ लिखिए आभासी प्रतिबिंब, तो ये एक नंबर, दो नंबर, एक नंबर, दो नंबर, इस तरह लिखिए इसका, और यही आपका अंतर डिफरेंशन करने के लिए कहा गया है। इस तरह से आप देखकर अच्छी तरह से लिखने का प्रयास करेंगे। उम्मीद है बच्चों आज का नोटिफिकेशन, आज का वीडियो, आज का क्लास आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you for watching my video.